स्वागत है आप सभी का यहाँ पर और हम लोग यहाँ पर कर रहे हैं जी प्रिपरेशन किसके लिए, पीजीटी कंप्यूटर साइंस के लिए। सो पीजीटी कंप्यूटर साइंस का ये सिलेबस पूरा का पूरा मैं आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुकी हूँ और आज आप मेरे साथ हैश फाइव क्लास के अंदर हैं जिसमें मैं आपको एमसीक्यूज़ करा रही हूँ। अभी तक जो मैंने एमसीक्यूज़ आपको कराए थे वो बेसिक्स ऑफ पाइथन से रिलेटेड थे। आज हम थोड़ा सा अलग करने वाले हैं और अलग किस पोर्शन के अंदर से एमसीक्यूज़ होगा वो भी मैं आपको बता देती हूँ। मैं आपको इस पोर्शन के अंदर से एमसीक्यूज़ कराऊंगी और पोर्शन जो हमारा होने वाला है टारगेट वो ये, ठीक है। इस पूरे पोर्शन को मैंने अपने अपने यूट्यूब के चैनल पर यहाँ पर एक्सप्लेन भी किया हुआ है। देखिए KVS PGT computer science complete user defined functions, तो जो 12 तारीख 12 दिसंबर यानी कि और 11 बजे मैंने इसका प्रीमियर है जो लॉन्च कर रखा है, तो वहाँ से आप इसको पूरा का पूरा है जो वॉच कर सकते हो, राइट। ओके, तो यहाँ पर हम लोग स्टार्ट करेंगे इसके एमसीक्यूज़। बिल्कुल आप लोग मुझे अनअकैडमी पर भी फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पर आपको जो क्लासेस मिलेगी वो क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ की मिलेंगी, जिसमें मैंने बहुत सारी क्लासेस ले रखी हैं इन इन दोनों की और एमसीक्यूज़ की फॉर्म के अंदर ही है। तो जब आप मेरी प्रोफाइल ओपन करके ये स्पेशल क्लास में आएंगे ना, तो special class it's a free class, तो यहाँ पर आपको जो है हज़ारों की संख्या में क्लासेस मिलेंगी जो कि होंगी सारी की सारी एमसीक्यूज़ बेस्ड, ठीक है। तो जिसमें मैंने एमसीक्यूज़ बहुत सारे क्वेश्चन है जो करा रखे हैं। तो ये देखिए नेटवर्किंग हो गया, पाइथन हो गया, फुल सिलेबस, कंप्यूटर साइंस। तो यहाँ से आप लोगों का कंसेप्ट है जो बिल्कुल कवर होगा, मतलब जो कंसेप्ट है वो बेस है वो बनेगा। एंड uh, दूसरी चीज़ uh, कि अगर आपने एक बार पढ़ ली हैं चीज़ें तो फिर यहाँ से आपको क्वेश्चन करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। और ये टोटली फ्री क्लासेस हैं, स्पेशल क्लासेस होती हैं उनको फ्री क्लासेस बोला जाता है, ठीक है, राइट। तो आप किसी भी क्लास में फ्री एंट्री है जो यहाँ पर पा सकते हैं, ठीक है। अगर हम नीचे करें तो देखिए बहुत सारी क्लासेस हैं जो आपको डेली बेसिस पर मिलेंगी। तो ये सारी रिकॉर्डेड क्लासेस हैं। अगर आप मेरी लाइव क्लास में आना चाहते हो वो भी फ्री क्लास में, तो आप नौ बजकर पैंतालीस मिनट पर किसी भी दिन मंडे टू संडे आप क्लास के अंदर आ सकते हो, जहां पर मैं सीबीएसई क्लास ट्वेल्थ के बोर्ड के पेपर हैं जो करा रही हूँ, ठीक। ओके, तो अब हम क्वेश्चंस के साथ में यहाँ पर शुरुआत करते हैं। आ, एक पीस ऑफ कोड आपको यहाँ पर दिया हुआ है, उसके आधार पर आपको यहाँ से एक करेक्ट आंसर है जो चूज़ करना है। कहता है कि एक्स और वाई के हमारे एक्चुअल पैरामीटर हैं, ये बात बिल्कुल गलत है। एक्स और वाई कौन, इसके बारे में बात हो रही है, नहीं, ये हमारे फॉर्मल पैरामीटर्स के अंदर आते हैं। एक्स और वाई के हमारे डिफ़ॉल्ट है, अगर ये डिफ़ॉल्ट होते तो आप इसमें एक्स या वाई में कोई वैल्यू दे रहे होते, ठीक है।
ओके, 10 और 20 के हमारे फॉर्मल हैं? जी नहीं, बिल्कुल ये फॉर्मल नहीं है। 10 और 20 तो क्या है, हमारे एक्चुअल पैरामीटर्स के अंदर आते हैं। तो अभी ध्यान से सुनिए मेरी इस बात को। अगर हमें आर्ग्यूमेंट की बात करनी हो तो जो हमारी फंक्शन कॉल में होते हैं उनको हम आर्ग्यूमेंट कहते हैं, और जो हमारे आर्ग्यूमेंट होते हैं वही हमारे एक्चुअल आर्ग्यूमेंट या एक्चुअल पैरामीटर के नाम से जाने जाते हैं। ये हमारे पैरामीटर हैं, तो पैरामीटर को ही फॉर्मल आर्ग्यूमेंट्स भी बोला जाता है, ठीक है, राइट। ओके, तो आगे चलते हैं। कहते हैं कि चूज the correct answer, ठीक है। तो अब आपने क्या किया, फंक्शन को कॉल किया हुआ है प्रिंट के अंदर से, और आपने वैल्यू कौन सी पास की है, पाँच। तो यानी कि इस नम के अंदर क्या आया, पाँच। पाँच और पाँच कितना हुआ, दस। रिटर्न स्टेटमेंट क्या कर रही है, आंसर आपको रिटर्न करा रही है। तो रिटर्न हमेशा उसको होता है जिसने कॉल किया था। तो आंसर इसको रिटर्न हो गया which is ten, और प्रिंट ने इसको प्रिंट करा दिया, करा दिया, ठीक है, टेन। लेकिन अब यहाँ पर जब हम नम प्रिंट करा रहे हैं तो ये कह रहा है कौन नम, क्योंकि एक चीज़ आप ध्यान रखिए लोकल के बारे में, तो लोकल जो हमारे होते हैं ना वो फंक्शन की बॉडी के अंदर ही होते हैं, ठीक है। हमारे लोकल जो वेरिएबल होंगे उनको फंक्शन की बॉडी के अंदर ही जानते हैं, बाहर नहीं जानते हैं। तो ये जो नम है ये लोकल है, इसको इस फंक्शन के बाहर आपने कहीं पर भी इसका नाम लिया तो फिर गड़बड़ हो जाएगी, ठीक है। तो अगर आप कहते हो कि यहाँ पर नम को प्रिंट कराओ तो नम कहाँ पर है, तो ये आपको नेम एरर यहाँ पर दे देगा कि भाई किस नम की बात हो रही है। आपको या तो इसको ग्लोबली बाहर डिक्लेयर करना चाहिए था। हम फंक्शन के अंदर अगर कोई भी चीज़ यूज़ करेंगे, मतलब कोई भी चीज़ का मतलब कोई भी वेरिएबल डिक्लेयर किया, तो उसका स्कोप सिर्फ फंक्शन के स्टार्ट होते और फंक्शन के ख़त्म होते के बीच में ही है, ठीक है। उसकी लाइफ बाहर नहीं है, ठीक है, और लोकल की लाइफ। लेकिन अगर ग्लोबल है तो ग्लोबल फंक्शन के बाहर भी जिंदा है, फंक्शन के अंदर भी आप उसको फ्रीली यूज़ कर सकते हो, राइट। ओके, अब हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, पच्चीस को भेज रहे हैं नेम के अंदर, तो यहाँ पर हम लिख लें name is equals to twenty five, तो रिस्पेक्टिवली वैल्यू इसके अंदर चली गई। ओके, अब हम एज के अंदर रमेश को भेज रहे हैं, तो एज के अंदर हमारे पास में value is coming Ramesh, cool. अब आप एज को प्रिंट करा रहे हो, एज बोले तो रमेश प्रिंट होगा पहले, ठीक है, नेम बोले तो पच्चीस, रमेश और पच्चीस कहाँ पर लिखा हुआ है, सी ऑप्शन के अंदर, यस। तो इसमें थोड़ा सा पजल करने की कोशिश है जो की जा रही है, ठीक है, मतलब उल्टी पुल्टी वैल्यूज भेज करके और उसको उल्टा प्रिंट करके पजल किया जा रहा है और कुछ भी नहीं। How many arguments a function can receive, function के अंदर आप कितने भी आर्ग्यूमेंट्स हैं जो भेज सकते हो, ठीक है, ज़ीरो या फिर कितने भी। ज़ीरो का मतलब है कि हमने अपने फंक्शन में कुछ नहीं भेजा है, या फिर कितने भी आप भेज सकते हो। आइडेंटिफाई the correct output, ठीक है, तो ये हमारा फंक्शन कॉल हुआ, यहाँ पर रिस्पेक्टिवली ये इसमें जाएगा, ये इसमें जाएगा, ये इसमें जाएगा। तो मतलब कहने का कि ए में दस हुआ, बी में बीस हुआ, सी में हमारे पास में तीस हुआ। मैं क्या ये कहने की कोशिश कर रही हूँ? मैं कहूँगी बिल्कुल हाँ।
ओके, सो अब हम क्या कर रहे हैं, अगर आप पाइथन में बिल्कुल नए हैं तो बता दें पाइथन के अंदर हम एक से ज़्यादा वैल्यूज़ को भी रिटर्न कर सकते हैं, ठीक है। तो अब ए की वैल्यू क्या है, आ, हमारे पास में 10 और 10 में हमने एक जोड़ करके 11 बना दिया, तो यहाँ से 11 रिटर्न होगा। साथ ही साथ हम किसको रिटर्न कर रहे हैं, बी, बी के अंदर प्लस टू किया तो 22 रिटर्न होगा, ठीक है। ओके, सो सी के अंदर क्या है हमारे पास में 30, 30 और 3, 33। तो ये एक क्या हो गया, ट्यूपल नहीं हो गया। अगर मैं इसको ऐसे लिख रही हूँ 11, 22 और थर्टी थ्री लिखना था, that's my mistake. Okay, तो ये क्या है, ये एक ट्यूपल है। तो इस ट्यूपल को आप भेजोगे किसको, इसको। याद रखिए जब भी हम रिटर्न करते हैं ना तो रिटर्न हमेशा उसको होता है जिसने फंक्शन कॉल किया था। तो इस टी में आंसर चला गया। अब जो आपने भेजा वही आप रिसीव करोगे, तो आपने ये भेजा है तो आंसर भी यही मैच करवाना होगा। Okay, identify the correct output for the following code. ठीक है, ठीक है, ठीक है। आपके पास में कुछ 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 पीस ऑफ कोड है जो दे रखा है। कूल। अब आप कहते हो कि 50 आपने इसमें भेजा, ठीक है, तो मैं बड़े बड़े में लिख लूँ ए फिफ्टी, ठीक है। अब आ, आपने भेजा यहाँ से 20, ये क्या है, ये डिफ़ॉल्ट आर्ग्यूमेंट है, ठीक है। ये तब आपका यूज़ होगा जब आप इधर से कोई वैल्यू नहीं भेज रहे हो, ठीक है। लेकिन अभी आपने भेजा तो अभी 100 नहीं, ये 20 ही आपका यूज़ होगा, तो बी के अंदर चला गया 20, तो ये एक्चुअल वैल्यू इनके अंदर है। ओके, अब आप दोनों को जोड़ रहे हो तो यानी कि हमारा क्या हो जाएगा 70, 70 टोटल में गया तो 70 आपने प्रिंट करा दिया, तो आपका आउटपुट will be 70 हो गया। Identify the correct output of the following code, right. Okay, तो यहाँ से आप एक लिस्ट को पास कर रहे हो और लिस्ट आपका रिसीव हो रहा है। एक्स की बात करेंगे तो एक्स में पहला आर्ग्यूमेंट आएगा या पहली वैल्यू आएगी लिस्ट की, which is Rajesh. अब आप कहते हो कि राजेश है ना जो, उसको आप अपर में कन्वर्ट कर रहे हो। याद रखिए आपके पास में अपर फंक्शन कन्वर्ट करता है जो भी, जैसे मैंने कहा L O V E dot upper, तो ये एल ओ वी ई को अपर में कन्वर्ट कर देगा, अगर लोअर होता तो लोअर में, ठीक है। इज अगर सामने लिखा है is upper is lower, तो वो हमेशा ट्रू या फॉल्स में आंसर देते हैं। That means to से कि वो सिर्फ चेक करेंगे कि वो अपर है कि लोअर है, ठीक है। अगर इज लगा होता, it it this is for checking, but यहाँ पर हम अपर में कन्वर्ट कर रहे हैं तो राजेश आपका कैपिटल लेटर के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा, तो it will be something R A J E S H, और क्योंकि तो एंड के साथ में हमने हैश लिखा है तो इसके साथ हैश आ जाएगा। Then Kumar आएगा एक्स के अंदर नेक्स्ट, उसको भी आप अपर में करोगे तो के यू एम ए आर और हैश आएगा इसके साथ में, तो Rajesh hash Kumar hash, where it is written, it is written here.
So your answer is B here. ठीक है, अब सीबीएसई के जब भी क्वेश्चन आते हैं क्लास ट्वेल्थ को, तो उसमें जो ऑप्शन आता है उसमें वो लास्ट वाले ऑप्शन में कभी-कभी हैश नहीं देता है, तो हम जल्दबाजी में लास्ट वाला हैश भूल जाते हैं, तो इस चीज़ को याद रखना है। फाइन, अब हम क्या करते हैं, नम के अंदर वैल्यू भेजते हैं जो कि 10। अब आप देखिए 10 गया इधर से, 20 चला गया इसके अंदर से। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम कहेंगे 10 से लेकर के 20 तक चलाओ हमारा लूप, तो यानी कि 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 और 19 तक हमारा लूप चलेगा। इसलिए मैंने इतनी लंबी काउंटिंग यहाँ पर लिखी है। क्यों? क्योंकि आपको ये चीज़ बता चुके हैं बार-बार कि रेंज फंक्शन में जो भी आप एंड की वैल्यू देते हो ये उससे एक कम तक चलता है। Super cool. अब आपके पास में x में आपने देखना है वो वो वैल्यूज जो कि 4 के साथ फुली टोटली डिविजिबल है। ठीक है, तो हमारे 4 की टेबल में आ रहा है एक तो 12, चार चौके सोलह, हम्म दैट्स it, 12 और 16 है ना। ठीक है, अब आप क्या कर रहे हो, इन दोनों को प्रिंट करा रहे हो, 12 और स्पेस, स्पेस है तो ठीक है, नहीं तो it's okay 16। ठीक है, तो ये हमारे पास सरासर कहाँ लिखा है, वही हमारा आंसर है। Okay, best option for the Python function is a function is a complete program, a function is a block of code identified by its name, a function must return a value, a function can be called without any call. हमें बेस्ट लाइन यहाँ पर बतानी है। Function can call without any call, नहीं, फंक्शन कॉल ऐसे ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, और हमारा ये वाला जो आंसर है ना वो एकदम बेस्ट है। A function is a block of code identified by its name. ठीक है, तो ये एक चंक होता है, एक ब्लॉक होता है हमारे प्रोग्राम के अंदर जिसका हम यूज़ करते हैं। इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं कि हम रीयूज़ कर सकते हैं उस पर्टिकुलर कोड को, और हमारा जो पर्टिकुलर प्रोग्राम है ना वो, अ, मैनेज हो जाएगा अच्छे तरीके से। ठीक है, तो मैनेजमेंट के लिए भी हम इसका यूज़ है जो करेंगे। चूज द करेक्ट स्टेटमेंट. है कि default values override the values passed by the user. देखिए, जब भी यूज़र कोई वैल्यू भेजता है किसको, डिफ़ॉल्ट को, तो वो जो डिफ़ॉल्ट की वैल्यू है वो यूज़र की वैल्यू से जो है रिप्लेस हो जाएँगी, ना कि डिफ़ॉल्ट वाला यूज़र की भेजी हुई वैल्यू को रिप्लेस कर देगा। ठीक है, तो हम गलत कहेंगे। Default argument are declared before the positional, नहीं, पी फॉर पोजिशनल पहले ही आते हैं। ठीक है, अब ये पोजिशनल आर्ग्यूमेंट या फिर डिफ़ॉल्ट आर्ग्यूमेंट क्या है, पीछे चलें थोड़ा सा, पीछे चलते हैं। आ, यहाँ पर हमने एक यूज़ किया था, ये हमारे डिफ़ॉल्ट हो गए, ठीक है, और ये हमारे नॉन डिफ़ॉल्ट हो गए। ठीक है, तो ये हमारे पोजिशनल भी हैं। तो अभी मैंने क्या किया है, यहाँ पर ए को अगर मैं, मतलब ये मेरा जो है ना ये हमेशा पहले आएगा, तो मैं ऐसा नहीं कर सकती B is equals to hundred comma A, ये नहीं कर सकते, ए हमारा पहले ही आएगा। So it will be A comma B is equals to hundred. So default बाद में ही आएंगे, ठीक है। ओके, नेक्स्ट स्टेटमेंट कहती है कि वैल्यूज पास्ड बाय यूजर, जो यूजर ने वैल्यूज पास की है ओवरराइड द डिफॉल्ट वैल्यूज। बिल्कुल यहाँ पर अभी अभी जो हमने चीज़ समझी है उसमें क्या चीज़ हो रही थी, जब आप इसके अंदर हंड्रेड को भेज रहे थे, सॉरी, अ, ट्वेंटी को भेज रहे थे, तो हंड्रेड रिप्लेस हुआ था ना ट्वेंटी से, बिल्कुल ठीक है। तो ये वाली बात हमारा जो यहाँ पर ऑप्शन सही होगा वो सी होगा, ठीक है। ओके, फंक्शन को कॉल किया हमने चेक, ओके सो एक्स के अंदर हमने क्या किया, दस को डाला, वाई के अंदर हमने क्या किया, पाँच को डाला, ठीक है। अब हम कह रहे हैं कि हमारा दस क्या पाँच के बराबर नहीं है, बिल्कुल नहीं है, तो हम इस वजह से अंदर जाएंगे। एक्स के अंदर हमारे पास में क्या है, दस, दस और पाँच कितना हुआ, पंद्रह, रिटर्न हो गया किसको, जिसने कॉल किया, तो कॉल करके आंसर किसको रिटर्न हुआ, इसको, तो हमारे पास में फिफ्टीन आंसर आ जाएगा। अगर आपको इसमें डाउट होता है कि यार ये कैसे नॉट इज इक्वल्स टू, तो इसमें ऐसे लगा करके देख लो, ठीक है। अब x की वैल्यू क्या है दस, y की वैल्यू क्या है आपके पास में पाँच, तो क्या ये बराबर है, यहाँ से आपको फॉल्स आएगा ना, नहीं है कि ये हमारी जो है ट्रू नहीं है। अब उसी का उल्टा आंसर आएगा जब आप ऐसा लिखोगे, ठीक है, फाइव, तो इससे क्या आता है ट्रू, ट्रू का मतलब ये दरवाज़ा खुलेगा, तो x में पाँच प्लस होगा। ओके, अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। हमारे पास में कुछ एक स्ट्रिंग है जो हम पास कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। अब कहता है कि इसमें सबसे पहले क्या आएगा, x के अंदर क्लास मतलब c आएगा, फिर L आएगा, फिर A आएगा। बट क्वेश्चन कहता है कि which message will never be printed. Okay, तो कौन से वाला नहीं कभी भी प्रिंट होगा। तो अब आप देखिए इसमें है ए बी सी डी, जब भी आएगा तो हम अल्फ़ाबेट प्रिंट कराएंगे, डिजिट के टाइम पर डिजिट प्रिंट कराएंगे। ओके, तो देखिए अब इसमें एक लॉजिक वाली चीज़ है कि ये कभी भी आपका नहीं चलेगा, क्योंकि आप खुद सोचिए कि जो अपर है वो अल्फ़ाबेट भी तो है ना। अगर मैंने कैपिटल ए दिया है तो वो अल्फ़ाबेट भी है, तो हमारा अल्फ़ा में ही वो अल्फ़ाबेट प्रिंट करा देगा। मतलब यहाँ पर तो कभी आप पहुँच ही नहीं पाओगे, चाहे वो अपर है कि नहीं है, स्मॉल है, क्योंकि वो तो हर बार उसको अल्फ़ाबेट ही मान करके अल्फ़ाबेट प्रिंट कराएगा ऑफ कोर्स। तो ये अपर कभी भी यहाँ पर हमारा लूप है जो नहीं आएगा। मतलब लूप का मतलब है कि इसको, इस लाइन को कभी टच नहीं कर पाएंगे बिकॉज ऑफ अल्फ़ा की वजह से, क्योंकि बड़े ए बी सी डी है उसी में आपका अल्फ़ाबेट प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। ओके, सो चलिए नेक्स्ट कहता है कि how many times the message all the best will be printed. All the best कितनी बार प्रिंट होगा? फाइन, ऑल द बेस्ट हमारे पास में दो बार लग रहा है प्रिंट होगा, क्योंकि एक तो डॉट आ रहा है और एक एट द रेट आ रहा है, क्योंकि अल्फ़ाबेट में अल्फ़ाबेट, डिजिट में डिजिट, अपर में तो जाएगा ही नहीं, खैर तो फिर बचा क्या, एट द रेट और डॉट, तो दो बार, ठीक है। ओके, कहता है कि consider the following code and choose the correct answer. Okay, तो आपको आंसर करेक्ट चूज करना है इसके अंदर से। फाइन, uh, um, इसको थोड़ा सा सही लिख दें एक बार कट करके।
Okay, now it's totally fine, ठीक है। अब कहता है कि name is equals to Kishan, ठीक है, age is equals to twenty, fine. लेकिन हमने क्या किया, uh, यहाँ पर नेम के अंदर भेज दिया बीस और किशन भेज दिया यहाँ पर, ठीक है। तो देखिए रिस्पेक्टिवली वैल्यूज उनके अंदर चली गई, क्योंकि पहले वाली वैल्यू पहले वाले में, दूसरे वाली दूसरे वाले में, तो नेम में ट्वेंटी चला गया, एज में किशन चला गया, ठीक है। अब किशन जो एज है उसमें किशन और नेम के अंदर ट्वेंटी, तो मतलब किशन और ट्वेंटी ये आपको रिटर्न होकर के आएगा। और रिटर्न किसको हुआ, इसको, इसमें रिसीव हुआ। अब उसका वन नंबर क्या है, बीस, तो बीस प्रिंट होगा। मैं दोबारा बता दूं, देखिए क्या चीज़ है, जब ये रिटर्न होगा ना ऐसे, ठीक है, आ, वैसे ये लिस्ट में नहीं होता, मुझे ट्यूपल रखना चाहिए था, ये ट्यूपल में होगा, है ना। तो आपके पास में क्या आएगा, आ, यहाँ पर किशन कॉमा ट्वेंटी, ये रिटर्न होगा इसको, ठीक है। अब ये रिसीव हो गया इसके द्वारा, अब ये जीरो है, ये वन है, क्योंकि ट्यूपल में भी तो इंडेक्सिंग होती है ना। अब आपने पूछा है कि टी का एक बताओ, तो टी का एक कौन है, ट्वेंटी यहाँ पर, so twenty will be the answer here. Okay, अब आप क्या करते हो, नेम के अंदर आपने किशन को भेजा, किशन भेज दिया, ठीक है, और एज में आपने ट्वेंटी भेज दिया। अब ये क्या है, एक लिस्ट है, लिस्ट के तौर पर आप आंसर भेज रहे हो, इसमें ट्वेंटी और इसमें किशन, दोनों एक मतलब एक लिस्ट रिटर्न हो गई इसको, ठीक है। तो जब आपने लिस्ट रिटर्न किया है तो लिस्ट ही तो वापस आएगा आपके पास में, है ना। तो लिस्ट भेजा है तो लिस्ट ही आपके पास आएगा, राइट। अगर आपने स्विगी से समोसे ऑर्डर किए तो समोसे आएंगे, घर पे कचौरी नहीं बन जाएगा। अब वन वर्ड वाले आंसर्स फटाफट में करते हैं। A function that return a value is called, जो कि फंक्शन एक कोई भी वैल्यू भेजता है, रिटर्न करता है, तो उन फंक्शंस को फ्रूटफुल फंक्शन बोला जाता है, ठीक है। और अगर नहीं भेजते हैं तो वो नॉन फ्रूटफुल फंक्शन होते हैं। पाइथन के अंदर which of the following is not a Python function type, built in function, user defined, module, absolute नाम के कोई फंक्शन नहीं होते हैं, ठीक है। मॉड्यूल फंक्शन जिसके लिए पर्टिकुलर किसी मॉड्यूल को इंपोर्ट करेंगे, यूजर डिफाइंड जो आप खुद बनाते हैं, और बिल्ट इन जैसे आपका प्रिंट हो गया, आईडी हो गया, टाइप, ऐसे फंक्शंस, ठीक है, जो पहले से बने बनाए होंगे। Which of the following is a built in function, built in Python function. तो प्रिंट आपके पास में एक ऐसा फंक्शन है जो पहले से बना बनाया है। Which of the following function accept integer as argument, okay, तो इंटीजर एज ए आर्ग्यूमेंट किसके अंदर एक्सेप्ट होता है? ओके, सी एच आर के अंदर। अब सी एच आर और ओ आर डी दोनों फंक्शंस को मैं आपको बता देती हूँ।
उसके लिए हम एक बार इस पर पहुंच जाते हैं। ओके, दिस इज ठीक है। तो सी एच आर और ओ आर डी को मैं आपको समझाती हूँ कि ये कैसे चलेगा। अगर हम प्रिंट करते हैं सी एच आर, ठीक है, और लेट्स से कि मैंने कहा 65, अब इसकी एस्काई जो है नंबर इसके ऊपर वैल्यू वो कौन सी होगी, ए। अगर मैं इसी का उल्टा करना चाहूँ, ठीक है, तो मैं ओ आर डी लिखूंगी, ओ आर डी, ठीक है। तो मैं इसके अंदर क्या फिलअप करूंगी, जैसे मुझे छोटा स्मॉल जेड देखना है कि उसकी स्काई वैल्यू कौन सी है, तो वो 122 है, राइट। तो जब आपको न्यूमेरिक से अल्फ़ाबेट देखना है तब हम सी एच आर, और जब अल्फ़ाबेट टू हम उसकी स्काई वैल्यू देखेंगे तब हम ओ आर डी फंक्शन से ये चीज़ कर रहे होंगे, ठीक है। कोई सम और एम यू एल फंक्शन नहीं होता है, राइट। और इसके अंदर of course integer value accept हो गई, राइट। ओके, अब हम करते हैं यहाँ पर which of the following function header is correct. ये करेक्ट नहीं है, क्यों? क्योंकि ऐसा होना चाहिए कि uh, जो नॉन डिफ़ॉल्ट है वो पहले होने चाहिए, तो it must be y is equals to x is equals to one, ठीक है। ओके, आ, ये भी गलत है, इसमें भी y को सबसे पहले आना चाहिए एंड ये बिल्कुल सही है, इसमें w को सबसे पहले रखना चाहिए, तो C हमारा एक बिल्कुल करेक्ट आंसर है। A variable defined outside a function, function के बाहर जो हम डिक्लेयर करते हैं वो हमारा ग्लोबल होता है, फंक्शन के अंदर जो हम करते हैं वो हमारा लोकल होता है। द फंक्शन हेडर कंटेन, एक फंक्शन के हेडर के अंदर डेफ होता है, फंक्शन का नाम होगा, पैरामीटर्स होंगे, ठीक है। सो दोनों चीजें हैं जो होती हैं, both function name and parameter list. Okay, a variable defined inside a function body that is called local. Okay, input function जब भी हमें वैल्यू रिटर्न करेगा वो आ, जो है हमारा स्ट्रिंग के अंदर करेगा, राइट। uh, अगर मैंने कहा इनपुट, मैंने कहा एंटर अ नंबर, आपने मान लीजिए एंटर किया पाँच, तो ये भी एक स्ट्रिंग कंसीडर होगा, तो आपको इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा इंटीजर के अंदर अगर आप इंटीजर में काम करना चाहते हैं। The correct way to call a function, कुछ नहीं, जस्ट फंक्शन का नाम लिखो और आगे जो है पैराथेसिस का यूज़ करो, तो that is the way to call any function. Okay, तो अब कहता है कि यहाँ पर हमने फंक्शन जो है कॉल किया है, बीस इसमें चला गया, तीस इसमें आ गया, ठीक है। अब आप क्या कर रहे हो, दोनों फंक्शन मतलब दोनों वैल्यूज़ को आपने मल्टीप्लाई कर दिया, तो सिक्स ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है, एक्स में चला गया, ठीक है। अब आपने कुछ रिटर्न तो किया नहीं, ठीक है, तो अब एक्स के अंदर क्या होगा, तो जब कोई फंक्शन रिटर्न नहीं करता है तो वो नन प्रिंट कराएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपके पास में कुछ है नहीं, तो इसमें क्या होगा, नन ट्रांसफर होगा, तो नन आपका आंसर होना चाहिए यहाँ पर। ओके, तो बढ़ते हमारे अंतिम क्वेश्चन की तरफ। अब यहाँ पर क्या है, पाँच, तो आपने पाँच इसको पास कर दिया। मैंने कहा ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, ये डिफ़ॉल्ट वैल्यू है, ठीक है। तो जब आपने इधर से कोई वैल्यू भेजी नहीं तो डिफ़ॉल्ट उस वक्त आपके काम आते हैं। तो कहने का मतलब है एक्स में पाँच है, वाई के अंदर ट्वेंटी है। सुपर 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 कूल, ठीक है। अब आगे चलते हैं। अब आगे आपने क्या किया, एक्स के अंदर प्लस एक कर दिया, तो एक्स आपका क्या हो गया, सिक्स, ठीक है। एंड then आपके पास में y में क्या है, y में ट्वेंटी है, ट्वेंटी में से दो गए तो आपने क्या कर दिया, अट्ठारह, ठीक है। अब आप इन दोनों को क्या कर रहे हो, प्लस कर रहे हो, तो छः छः बारह एंड तेरह चौदह चार और एक दो चौबीस, जो कि इसको रिटर्न हो जाएगा, किसको, इसको, ठीक है, सुपर कूल। अब यहाँ से आप क्या कर रहे हो, फंक्शन को कॉल कर रहे हो, बट आप कुछ भेज नहीं रहे हो, ठीक है, नहीं भेज रहे, कोई बात नहीं, हम इसको साफ कर देते हैं ताकि वैल्यूज़ में कोई कन्फ्यूज़न ना रहे, ठीक है, ओके। तो अब हमारे पास इसमें दस है, इसमें बीस है, डिफ़ॉल्ट उसी वक्त काम आता है। तो अभी अपने क्या कर रहे हैं, एक्स के अंदर आपके पास में दस है, इसमें ट्वेंटी है, तो आप इसके तहत क्या कर रहे हो, इसमें प्लस वन कर रहे हो which is eleven, super cool. And इसके तहत क्या कर रहे हो, माइनस टू कर रहे हो which is eighteen, ठीक है। तो आपके पास में नौ और दो, ठीक है, तो आपने ट्वेंटी नाइन यहाँ पर रिटर्न किया, मतलब रिटर्न कर रहे हो ना इन दोनों को प्लस करके ही, तो ट्वेंटी फोर ट्वेंटी नाइन कहाँ पर है, जी हाँ बिल्कुल, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है आप नीचे मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर बताएंगे, और ये वाली जो आगे के क्वेश्चन है ये मैं अगली क्लास में कंटिन्यू करूँगी। एंड अभी तक हम लोग हंड्रेड से ज़्यादा क्वेश्चंस कर चुके हैं एमसीक्यूज़ के अंदर, और मुझे लगता है कि अगर हम ऐसे ही रोज़ सुबह आठ बजे क्लास लेंगे और आपको क्वेश्चंस पर क्वेश्चन कराएंगे, ऑफ कोर्स इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ के अलावा भी हम लोग अपर लेवल तक क्वेश्चंस हैं जो कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है, ओके। तो आप जो है अभी इसके बाद जो क्लास होने वाली है इलेवन ए एम, जिसमें मैंने इसको पूरे को थ्योरी है इसकी समझा रखी है, तो आप उसको वॉच करिएगा एंड दोस्तों के साथ में शेयर करना मत भूलिएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर जो बेस्ट रिस्पॉन्स है वो ऑफ कोर्स आप भी जानते हैं कि सब्सक्राइबर एंड व्यूज़ ही होगा, है ना, क्योंकि ऑनलाइन के अंदर यही एक रिस्पॉन्स है जिसके थ्रू पता चलता है। बट अगर ऑफलाइन की बात करें तो आंखें ही काफ़ी होती हैं, ठीक है। तो इसीलिए आपको हर कोई है जो शेयर सब्सक्राइब के लिए बोलता है, ताकि फीडबैक आपको पता चले, एंड हर किसी काम में फीडबैक बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है, ओके। तो चलिए फिर मिलते हैं आपसे अगली क्लास के अंदर। Thank you so much and bye bye, all the best for your exam. चलिए।